लेह लगदाक की वादियों में सल्मान खान और पूजा हेगड़े करेंगे भाईजान फिल्म के गाने की शूटिंग सल्मान खान की भाईजान लंबे वक्त से खबरों में हैं इसकी कभी फिल्म के कास्ट की वज़े से चर्चा होती है तो कभी फिल्म के टाइटल को लेकर खबरे आती रहती है मीडिया रिपोर्ट की माने तो सल्मान ने फिल्म कभी इसकभी दिवाली का टाइटल बदल कर अब इसका नाम भाईजान रख दिया है अब हालिया रिपोर्ट की माने तो सलमान एक्टरस पुजा हेगडे भायजान की शूटिंग के लिए लेल अद्दा के लिए रवाना हो चुके हैं जहां दोनों फिल्म के एक स्पेशल गाने की शूटिंग करेंगे मालुम को बीते दिनों सलमान खान को फिल्म की शूटिंग के लिए एक निजी चार्टर पर सवार होने के लिए मुंबई की हवाई अड़े पर देखा गया उनके साथ उनकी कोस्टार पुजा हिगड़े भी थी अब इस बारे में रिपोर्ट की माने तो सलमान पुजा दिसंबर 2022 में रिलीज होने वाली भायजान की रोमैंटिक गाने की शूटिंग के लिए लेल अद्दा के लिए रवाना हुए है रिपोर्ट में सुत्रो का हवाला देकर बताया गया है कि दोनों लेल अद्दा के कुछ वर्जिन लोकेशन पर शूटिंग करेंगे रिपोर्ट में आगी बताया गया है कि सल्मान और पुजा अगले चार दिनों के लिए लेल अदाक में कई स्थानों पर शूटिंग करेंगे इस गाने का रैप कहने के बाद भाईजान की टीम मुंबई में वापस लोट आएगी मुंबई में करीब दो महिने में फिल्म के कुछ स्पेशल सीन और एक्शन ब्लोग की शूटिंग करेंगे और अक्टूबर के अन तक इसे फिल्म रैप कहेंगे क्योंकि उनका मानना है कि भारत में किसी अने देश की तरह जहां शूट का परिद्र से बंजर भूमी से लेकर बर्व से ढके पहाडो और विदेशी जंगलो तक बिंन होता है जब टीम भाईजान के रोमेंटिक नंबर की शूटिंग के लिए लोकेशन की तलाश में थी तो सलमान ने लद्दाक में शूटिंग का सुझाव दिया भाईजान इसी साल 30 दिसंबर को सिनमा घोरों में रिलीज होने वाली है फिल्म में सलमान खान और पूजा हिगडे के अलावा वेंकटेश और जग्पती बाबू भी लीड रोल में देखे जाएंगे अजकलो की माने तो फिल्म में शैनास गिल जिस्ति गिल और सिद्धात निगन जैसे कलाकार भी दिखाई देंगे